दोस्तों मैं हूं दानिश और आप देख रहे हैं The Navjivan. आखिरकार दो मई आ गई है और आज पांच स्टेटों के चुनावों के रिजल्ट आने शुरू हो चुके हैं और जो रुझान है, शुरुआती रुझान जो आए हैं उसमें एक राज्य असम को छोड़ के बाकी सारे राज्यों में भाजपा का सूपड़ा साफ होता नजर आ रहा है। पहले तो मैं ये बता दूं कि जो दूसरे चैनल मेन स्ट्रीम मीडिया रुझान दे रहे हैं, मैं वो रुझान नहीं बताने वाला आपको। मेन स्ट्रीम मीडिया आ, कोई भाजपा को टक्कर दिखा रही है, कोई कुछ दिखा रहा है, कोई सौ सीटों को रुझान दिखा रहा है, लेकिन मैं आपको दिखा रहा हूं इलेक्शन कमीशन क्या कह रहा है। जो इलेक्शन है, ईसी की वेबसाइट है, वो क्या कह रही है, जो एक्चुअल है, जो रिजल्ट बताएगी वो कहां से चेक करना है पता नहीं। मैं आपको इलेक्शन कमीशन की पहले जो रुझान है वो दिखा देता हूं, उसके बाद उसका प्रिडिक्ट करेंगे, एनालाइज करेंगे कि आखिर ऐसा रिजल्ट क्यों आ रहा है। तो आप ये देख सकते हैं, ये इलेक्शन कमीशन की साइड है, यहां पर ये क्या कह रहा है। सबसे पहले वेस्ट बंगाल में जाते हैं। वेस्ट बंगाल में ये दिखा रहा है दो पार्टियों का भी, तीन पार्टियों का रिजल्ट दिखाया है, जिसमें ऑल इंडिया तृणमूल यानी कि mamata banerjee की पार्टी सत्रह सीटों पर आगे चल रही है और दूसरी है भारतीय जनता पार्टी यानी कि bjp जो कि आठ सीटों पर आगे चल रही है और इंडिपेंडेंट है एक सीटों पर आगे चल रही है। यानी कि फिफ्टी परसेंट से ज्यादा का जो मार्जिन है वो mamata banerjee के खेमे में जा रहा है। ये आपको मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था कि भाजपा का परफॉर्मेंस वेस्ट बंगाल में अच्छा होने जा रहा है, बहुत कांटे की टक्कर दे रही है, वो देखने को मिल रहा है। पिछली बार तीन सीटें जीती थी, इस बार आठ सीटों पे ऑलरेडी पहुंच चुकी है। खैर ये तो हो गया वेस्ट बंगाल का। अब दूसरे राज्यों की भी बात कर लेते हैं, दूसरे राज्यों में क्या है। दूसरे राज्यों की बात करें तो केरला की बात करते हैं। केरला में सीपीआई यानी कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया छह सीटों पर लीड कर रही है, लेकिन सीपीआईएम यानी कि लेफ्ट लेफ्ट अट्ठारह सीटों पर अभी जो एक्चुअल रिपोर्ट है, जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो आपको बहुत ज्यादा दिखा रही है, वो दिखा रही है साठ पैंसठ सीटों पर लीड कर रही है। मुझे नहीं पता वो आंकड़े कहां से लाए, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं इलेक्शन कमीशन के आंकड़े हैं ये, जिसमें सीपीआईएम यानी कि लेफ्ट अट्ठारह सीटों पर बढ़त बनाए हुई है, इंडिपेंडेंट दो है, और उसके बाद congress congress नौ सीटों पर बढ़त बनाए हुए है, लेकिन यहां पर कहीं पर भी लिस्ट में bjp का नाम नहीं है। bjp को शून्य मिला है केरल में, जीरो अंडा। आप समझ सकते हैं केरल में क्यों मिला है, इस पर हम सबसे आखिर में बात करेंगे। पहले पांच राज्यों के आपको रुझान में बता रहा हूं। तो यहां पर केरल में एक भी सीट नहीं मिली है bjp को, बिल्कुल शून्य पे चल रही है। उसके बाद बात करते हैं पुडुचेरी की। पुडुचेरी की बात करें तो यहाँ फिफ्टी फिफ्टी चल रहा है, दो सीटों का है, इसमें congress और, और भाजपा दोनों को एक एक सीट मिली है, ठीक है। और उसके बाद बात करते हैं तमिलनाडु की। तमिलनाडु में देखिए यहाँ पर भी congress की तो बात करना छोड़ ही दे। congress को मैंने पहले भी कहा था कि पार्टी लगभग congress में कोई दम नहीं रहा। लोग भी इस बात को कहते हैं कि congress में अब कोई दम नहीं है। नाराजगी क्या है? वो यही नाराजगी है कि congress को वोट देते हैं, वो टूट के उसका विधायक दूसरी पार्टी में चला जाता है। तो यही हर राज्य में हाल दिख रहा है congress का, वो सामने नजर भी आ रहा है लोगों की नाराजगी congress से। लेकिन आगे bjp की बात बाद में करेंगे, पहले तमिलनाडु पे आते हैं। तमिलनाडु में आप देखते हैं कि ऑल इंडिया अन्ना द्रविड़ जो है 19 सीटों पर आगे चल रही है। उसके बाद कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया यहाँ पर एक है और द्रविड़ मुन्नेत्र कझगम करके पार्टी है कि 18 सीटों पर आगे चल रही है। यहाँ पर भी भाजपा की एक भी सीट नहीं है, शून्य मिला है, एक भी सीट नहीं मिल, आ, मिली है तमिलनाडु में भी भाजपा को। अब बात करते हैं, एक ऐसा राज्य है जहां से भाजपा आगे चल रही है, वो है असम। असम में bjp को अभी तक टोटल 8 सीटें पे बढ़त बनाई हुई है और उसके बाद congress 2 सीटों पे और बाकी अन्य पार्टियां एक एक दो दो पे। तो congress की तो बात करते ही नहीं है, रीजन मैंने आपको बता दिया कि क्या रीजन है congress से सबसे ज्यादा नाराजगी। इसी जनता की जो नाराजगी है वो इसी बात को लेकर है कि हम वोट करते हैं congress को और वो विधायक टूट के चला जाता है कहीं और। क्योंकि जब भी मैं ग्राउंड रिपोर्ट पे जाता हूँ और किसी से congress के बारे में बात करता हूँ तो वो यही बात बताता है। अब बात करते हैं भाजपा क्यों पिछड़ी हुई है हर राज्य में असम को छोड़कर। केरल की बात करें तो आपको याद होगा एक भाजपा के मंत्री ने बयान दिया था कि जहां एजुकेशन होगी वहां भाजपा कभी नहीं जीतेगी, और वो केरल के ही मंत्री थे जिन्होंने ये बयान दिया था और ये एक्चुअल में फैक्ट है। केरल ऐसा राज्य है जहां सबसे ज्यादा एजुकेशन है, वहां आपको एजुकेशन हर घर में मिलेगी, कितना ही गरीब हो लेकिन वो एजुकेटेड मिलेगा। और यही वजह है कि केरल में भाजपा को पूरी तरीके से इनकार कर दिया है केरल ने कि हम किसी के भी को भी वोट दे देंगे लेकिन भाजपा को नहीं देंगे। और यही वजह रहा, रही है कि केरल में भाजपा ने कैंपेन नहीं किया, क्योंकि पिछली वीडियो में याद होगा आपको, मैंने अगर आपने देखी एक बात कही थी कि हमसे पहले पार्टियां अपना सर्वे कराती हैं ग्राउंड पे जाके, जो उनके कार्यकर्ता हैं कि क्या माहौल चल रहा है, किसकी हवा है। तो जो हवा देखी भाजपा को केरल में, उन्हें पता था कि हमारा सूपड़ा यहां से साफ हो जाएगा, हम यहां पर नहीं आ सकते। तो एक भी सीट ना मिलना बहुत बड़ी बात है। केरल से एक भी सीट नहीं मिली है भाजपा को। बात करते हैं दूसरे राज्यों की, तमिलनाडु में भी यही हाल है और, और पुडुचेरी में भी यही हाल है, सब जगह यही हाल है भाजपा का। भाजपा को सीट नहीं मिल रही, जिसका सीधा सीधा रीजन यही है कि जहां एजुकेशन ज्यादा होगी वहां भाजपा को वोट नहीं मिलेगा। और यही वजह है कि भाजपा राजनीति ही वो करती है जहां पर एजुकेशन की बात नहीं होती, जहां सिस्टम की बात नहीं होती, जहां सिर्फ बात होती है राम, राम मंदिर की, हिंदू मुस्लिम की, मस्जिद मंदिर की, जहां बात होती है हिंदू देश बनाने की, जहां बात होती है हिंदू धर्म खतरे में है। क्योंकि भाजपा को पता है उनके पास राजनीति करने के लिए कुछ और नहीं है सिवाय कम्युनिज्म के। जो कम्युनिज्म है वो कार्ड वो हर जगह खेलती है, लेकिन फिर वही बात आ जाती है कि जहां एजुकेशन लेवल ज्यादा होता है वहां उसका ये कार्ड नहीं चलता। तो यही वजह है जो केरल में इतनी पिछड़ी हुई है। अब बात करते हैं बंगाल की। बंगाल में जो स्थिति चल रही है वो ये चल रही है कि भाजपा फाइट दे रही है। ये बात मैंने पिछली वीडियो में भी कही थी कि शायद सरकार तो बना लेगी tmc, tmc बढ़त में है, लेकिन जो परफॉर्मेंस है भाजपा का वो अच्छा रहा है। नो डाउट भाजपा का परफॉर्मेंस बंगाल में अच्छा रहा है, उसका रीजन है, एक बहुत बड़ा रीजन है। एक तो भाजपा ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी थी बंगाल के अंदर, बंगाल इलेक्शन कैंपेन कराने में इतनी ताकत झोंक दी थी कि उन्होंने ये भी नहीं सोचा कि कोरोना का महाविस्फोट आ रहा है। हर नेता ने ये कहा कि कोरोना चल रहा है, आप आठ चरण में चुनाव ना कराएं, एक चरण में निपटा के इसको खत्म करा दे। लेकिन प्रधानमंत्री modi ने कुछ नहीं सुना। प्रधानमंत्री modi की रैलियां होती रहीं और रैलियों में पैसे देके बंदे बुलाए। इस पर मैंने सबूत के साथ वीडियो बना रखी है, आप वीडियो की लिस्ट में जाएंगे, चेक करिएगा कि किस तरीके से पैसे देके रैलियों में पैसा आ, लोगों की भीड़ बुलाई गई थी। खैर ये विषय अलग है, आप चाहे तो वीडियो चेक कर सकते हैं उसकी जाके। भीड़ दस दस लाख लोग आते रहे, भीड़ बढ़ती चली गई, लेकिन हुआ क्या, कोरोना का महाविस्फोट आ गया। हाँ, भाजपा की परफॉर्मेंस जरूर अच्छी हो गई, ये श्योरिटी है, इससे वो खुश भी होंगे। भाजपा अब एक बात तो जरूर बोलेगी कि हम बंगाल की जनता ने हमें स्वीकारा, हमें वोट दिए, हम तीन तीन सीटों से इतनी सीटें आगे बढ़ गए, किसान का जो मुद्दा चल रहा है किसान हमारे साथ है। लेकिन वो ये नहीं कहेगी कि केरल में हम हार गए और स्टेटों में असम को छोड़ के सब जगह हम हार रहे हैं, वहां पर किसान नाराज नहीं है, सिर्फ यहाँ के किसान खुश है, इसलिए हमें वोट दिया। ये बात तो भाजपा बोलने वाली है, चाहे वो हारे चाहे वो जीते। अब मैं बात करता हूं थोड़ी सी वीआईपी सीट की, जो वीआईपी सीटें हैं कहाँ की, बंगाल की। बंगाल की वीआईपी सीटों की बात करें तो बहुत कड़ी टक्कर चल रही है नंदीग्राम में। नंदीग्राम में mamata banerjee इस वक्त जो रुझान में बताया जा रहा है पीछे चल रही है। उसका उसकी वजह भी है, जब मैं नंदीग्राम गया था ग्राउंड रिपोर्ट करने तो हमने वहां के लोगों से बात करनी चाहिए थी, तो वहां के लोगों ने बात नहीं करी थी ठीक से ऑन कैमरा। ऑन कैमरा पे सबका यही कहना था कि जो भी आएगा आएगा, हम किसको वोट देंगे हमें नहीं बताना। तो वहां का साइलेंट वोटर था और शुभेंदु अधिकारी का वो गढ़ है, तो थोड़ा बहुत फैक्टर शुभेंदु अधिकारी का वहां पे चल रहा है, नो डाउट। ये बात मैंने पहले भी कही थी कि वो फाइट देंगे वहां पर और अभी तक फाइट देते हुए लिख रहे हैं। लेकिन पहला रुझान जो आता है वो मैं आपको बता दूं, वो जनता के वोट नहीं होते हैं, जो वोट होते हैं अधिकारियों के वोट होते हैं, जो सर्विस में होते हैं, गवर्नमेंट सर्विस में होते हैं, उनके वोट होते हैं, सेना के वोट होते हैं, जो इस तरह के लोग होते हैं, पहला रुझान उनका आता है। और उसके बाद दूसरा रुझान जो होता है, अब ईवीएम खुलेंगी और ईवीएम से काउंटिंग शुरू होगी। देखना क्या है वो तो शाम तक पता लगेगा, लेकिन फिलहाल जो अभी की खबर है वो ये है कि भाजपा पूरी तरह से पूरे देश से साफ होती नजर आ रही है, एक राज्य को छोड़ के। यानी कि जनता ने पूरी तरीके से नकार दिया है भाजपा को कि अब बस बहुत हो गया। प्रधानमंत्री का जो modi लहर होती थी एक, वो चली गई।
चाहे बंगाल अगर मान लो जीत भी जाते हैं तो ये तो बात मान लीजिए कि modi लहर तो नहीं है, ये तो साफ दर्शा रहा है। और जो किसानों का मुद्दा है वो किसान मुद्दा इनको लेके डूब रहा है। बहरहाल शाम तक पूरा रिजल्ट आएगा, शाम तक हमारे साथ जुड़े रहे, हम आपको फैक्ट, एक्चुअल फैक्ट बताएंगे, असली, अ, जो सीटों की काउंटिंग है वो बताएंगे, दूसरी इतना ज्यादा बड़ा चढ़ा के नहीं बताएंगे हो क्या रहा है, क्योंकि जो इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट है सच्चाई वहीं पर नजर आएगी, आप खुद जाकर भी चेक कर सकते हैं। तो शाम तक हमारे साथ जुड़े रहें, कौन जीत रहा है कौन हार रहा है ये खबर हम आपको देते रहेंगे। और चैनल को SCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।